नमस्कार, Creativity with Radha में आप सभी का स्वागत है। आज हम सेवई का उपमा बनाएँगे। सेवई के उपमा को vermicelli उपमा, सेवई पुलाव भी कहते हैं। ये झटपट बनकर तैयार हो जाता है और सब्जियों की वजह से बहुत पौष्टिक होता है। तो चलिए हम बनाते हैं। सेवई का उपमा बनाने के लिए हमने दो कप सेवई इस बाउल में ले लिया है और ये गोभी हमने एक छोटा सा फूल लेकर इसे इस तरह से कट कर लिया है और एक बड़ी साइज़ का गाजर हमने इस तरह से कट कर लिया है और थोड़ा सा मटर लिया है, ये लगभग 50 ग्राम है। थोड़ी सी हरी धनिया कट कर ली है, एक बड़ा प्याज बारीक बारीक कट कर लिया है और दो मीडियम साइज़ के टमाटर कट कर लिए हैं और रेड चिली और गरम मसाला लिया है, लहसुन अदरक का पेस्ट बना कर लिया है और हमने अमचूर पाउडर भी लिया है यहाँ पर और हींग का भी इस्तेमाल करेंगे हम लगभग एक छोटी चम्मच। अब हम गैस की तरफ़ चलते हैं। गैस जलाकर कढ़ाई चढ़ा देते हैं। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, इसमें हमने एक चम्मच घी डाल दिया और हम घी की जगह रिफाइंड भी ले सकते हैं। और अब हम इस कप से मेजरमेंट करके दो कप सेवई लेंगे और इसे हम धीमी फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे। हल्का हल्का सा रंग चेंज होने तक इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे। मार्केट में रोस्टेड सेवइयाँ भी मिलती है, वो भी बहुत अच्छी बन जाती है। पर यदि सेवइयाँ भुनी हुई नहीं है तो हम इसे घी डालकर इस तरह से धीमी फ्लेम पर भून सकते हैं। अपने हाथ से भूनने पर सेवई और भी अच्छी बनती है। ये देखिए कितनी अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब ये हो चुकी है। इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करके कढ़ाई साफ करके हमने गैस पर फिर से चढ़ा दिया और गैस जला दिया। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, इसमें हमने एक चम्मच घी डाल दिया। घी हमारा पिघल गया है। अब इसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और आधा चम्मच राई डाल देंगे। राई चिटकती है इसलिए हम ढक्कन से पैक कर देते हैं। राई चिटकने की आवाज़ बंद हो गई है इसलिए हम खोल देते हैं। राई जीरा हो चुका है, हमने प्याज के टुकड़े डाल दिए। अब इसे भी हम चला देते हैं। अब इसमें हम एक पिंच हींग डाल दिए और इस सबको हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम हरी मटर डाल देते हैं, गाजर डाल देते हैं और इन सबको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए गाजर, प्याज और मटर सॉफ्ट होने लगी है।
अब इसमें हम गोभी डाल देते हैं और इसे भी हम मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर लगातार फ्राई करेंगे। देखिए, इसमें हरी हरी मटर, सफ़ेद गोभी, लाल लाल गाजर और प्याज वगैरह, ये सब कितनी अच्छी कलरफुल दिखाई पड़ती है। अब इसमें हम टमाटर डाल देते हैं। ये सब जितने देखने में रंग बिरंगे लगते हैं, उतने पौष्टिक भी होते हैं। अब इसमें एक चम्मच हमने अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया और आधा चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च डाल देते हैं, आधा चम्मच गरम मसाला डाल देते हैं और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर वगैरह भी डाल सकते हैं, पर ये मुझे थोड़ा सा ज़्यादा पीला पीला सा अच्छा नहीं लगता है। इस तरह से थोड़ी सी नेचुरलिटी लगती है, इसलिए मैंने इसमें हल्दी पाउडर इस्तेमाल नहीं किया है। अब हम इसमें सेवइयाँ डाल देंगे। सेवइयाँ देखिए अच्छी सी हल्की हल्की सी ब्राउन भी है, सिकी हुई है और काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। इन सब चीज़ों को हम धीमी फ्लेम पर हल्का हल्का सा मिक्स कर देंगे और फ्राई कर देंगे। देखिए ये सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। ये लगभग इस तरह से चलाते चलाते ही मटर, गाजर वगैरह सब सॉफ्ट हो गई हैं और सेवइयाँ हमारी पहले से ही भुनी हुई है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। देखिए जब तक सेवई के ऊपर सारी चीज़ों का कलर नहीं आ जाता, इस तरह से लगातार भून लेंगे। देखिए सेवई भी सारी चीज़ों का रंग सेवई पर आ चुका है और सेवई मिक्स हो चुकी है।
Seviyan upma बनाने में हमें सबसे ज़्यादा ध्यान पानी की मात्रा का रखना होता है। यदि पानी थोड़ा सा ज़्यादा हुआ तो सेवई हमारी ख़राब हो जाएगी, चिपचिपी हो जाएगी। इसे बिल्कुल खिली खिली सी होना चाहिए। जिस कप से हमने दो कप सेवई नापी थी, उसी कप से हम तीन कप पानी डाल रहे हैं। देखिए, तीन कप पानी हमने डाल दिया, मतलब कि दो कप सेवई डाला तो तीन कप पानी, तो एक कप सेवई में हमें डेढ़ कप पानी डालना होता है। और इसे मीडियम फ्लेम पर ढककर हम थोड़ी देर पका लेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट सेवई तैयार हो जाएगी। देखिए कितना अच्छा कलर दिखाई पड़ रहा है, बिल्कुल नेचुरलिटी समझ में आ रही है। बिल्कुल वाइट वाइट सी गोभी, लाल लाल सी गाजर, सब कितने अच्छे लग रहे हैं। इसे हमने कवर कर दिया और अब हम थोड़ी ही देर में लगभग दो मिनट बाद खोलते हैं। देखिए पानी सारा सूख गया है और बिल्कुल अच्छी सी सेवई बनी है, बिल्कुल खिली खिली अलग सी, जो हल्की सी गीली दिखाई दे रही वो भी अभी दो मिनट में ठंडी होते होते ठीक होगी। और हमने इसमें हरी धनिया से गार्निश कर दिया और अब इसे हम सर्व कर सकते हैं।
तो चलिए अब हम इसे प्लेटिंग भी कर लेते हैं। ये सेवई उपमा आप नाश्ते में बना सकते हैं, आप यदि छोटी सी भूख हो तो बना सकते हैं और बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। जब चाहें तब आप बनाकर खा सकते हैं। इसमें बहुत कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है। तो यदि ये रेसिपी मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। हम नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। Thank you.